तो दोस्तों, kohli और gautam gambhir दोनों के बीच में जो पिछले मैच में लड़ाई हुई थी उसका मुद्दा अब बढ़ता ही जा रहा है। इस वीडियो के अंदर हम दर्शकों के जो कमेंट है वो आपको सुनाएंगे कि वो इस मुद्दे के ऊपर अपने क्या-क्या कमेंट लिख रहे हैं।
शटअप करने की चुल्ली करना।
तो राजचंद्रा भाई, इनको देखिए आप। राजचंद्रा भाई कह रहे हैं कि gambhir जी संसद है, उन्हें राजनीति में ही ध्यान देना चाहिए, न कि क्रिकेट में। लेकिन ये न तो राजनीति में gambhir है और न क्रिकेट में। किसान हल से खेत जुताई करता है, फिर हल की पूजा करता है। क्रिकेटर के लिए उसका बल्ला, बाल, हेलमेट उनका अस्त्र शस्त्र है। जीतने के बाद हेलमेट को ग्राउंड में पटकना सही है या गलत, इस पर gambhir जी कुछ बोलेंगे। सोहेल अंसारी कह रहे हैं कि gambhir का टाइम खत्म, क्या इसको चुल पड़ी थी बीच में आने की। रही बात विराट भाई की, तो इनका एटीट्यूड इनके पर सूट करता है क्योंकि खिलाड़ी में दम है। क्राफ्ट सेंटर से कमेंट आ रहा है कि लेकिन यहाँ गलती लखनऊ जेंट्स वालों की है। उस दिन आवेश ने हेलमेट फेंका, बेंगलोर में बिश्नोई भी अग्रेशन दिखा रहे थे, gambhir अलग-अलग लेवल पर थे, तब RCB वालों ने सर झुकाकर अपना रास्ता नापा। आज जब kohli ने बदला लिया तो ये लोग क्यों उसको जवाब दे रहे हैं, चुपचाप जा सकते थे क्योंकि शुरुआत तुमने की थी, ये एक्शन का रिएक्शन था। आगे I love kohli, I love you Naveen king is Afghan. Satyam Kumar क्या कह रहे हैं कि kohli की कोई गलती नहीं है, विराट पहले भारतीय खिलाड़ी है, बाद में RCB के। गौतम को अफगानी खिलाड़ी की जगह kohli का साथ देना चाहिए था क्योंकि गलती अफगानी खिलाड़ी नवीन की थी। अब ये बीच में नवीन को भी ले आए कि कोई बाहर का खिलाड़ी हमारे खिलाड़ी के साथ हमारी लीग में बुरा बर्ताव करे, ये हमारे लिए शर्म की बात है। ऐसे बाहरी खिलाड़ी को ipl में नहीं खिलाना चाहिए और भारत देश में आने की अनुमति भी नहीं देनी चाहिए। इन्होंने तो बहुत ही बड़ी बात कर दी है। वसीम, वसीम जी कहते हैं कि नवीन उल हक को अपने औकात में रहना चाहिए, इतनी उसके देश की इकोनॉमी नहीं है जितना virat kohli भाई एक एड का चार्ज लेता है। ipl से बाहर कर देना चाहिए, हमारे स्टार खिलाड़ी का हाथ झपट देता है, उसको औकात में रहना चाहिए। शिपन दास कहते हैं कि गौतम जी का गलती है, I love virat kohli, ये virat kohli के फैन है। ये नीचे भाई I support gambhir, ये gambhir के फैन है। तो इनके कमेंट का जो मुद्दा है वो फेसबुक और ट्विटर पर बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है। विवेक जी कहते हैं कि virat kohli ने सिर्फ चौकीदार चोर है बोला था, इसलिए झगड़ा शुरू हुआ। प्रवीण मीणा जी कह रहे हैं कि नवीन को तो बाहर कर देना चाहिए। राधे दुबे जी कहते हैं कि मेरा मानना है यहाँ पर gautam gambhir एकदम से गलत है क्योंकि यह हमारे देश का लीग है और कोई विदेशी खिलाड़ी हमारे लेजेंड को आंख दिखाए तो यह हम भारतवासियों को मंजूर नहीं है। और gambhir भाई तो सांसद है, उनको सब शोभा नहीं देता है, वह टीम के मेंटर है, उनको केवल कुर्सी पर बैठना चाहिए, यह काम उनका नहीं है, यह काम कोच का होता है, कप्तान का होता है। और जिस खिलाड़ी के बारे में आप कह रहे हैं वह कोई ऐसा गहरा खिलाड़ी नहीं है। ये गौतम गंभीर पर आरोप लगा रहे हैं। तलवन केस जी ने बड़ा अच्छा कमेंट किया है, वो कह रहे हैं कि गंभीर को उड़ता तीर लेने की आदत है। एमडी वासी अंसारी कह रहे हैं कि गंभीर को भी बेन स्टोक्स कहने का मन करता है क्योंकि वो एक सांसद है, उसे लड़ना चाहिए मोदी जी से पहलवान बहनों के लिए, और लड़ाई कर रहा है कोहली से बुड़बू। बड़े अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे हैं दोनों की लड़ाई के। मनोज कुमार यादव जी, वाह भाई वाह, मनोज कुमार यादव जी कह रहे हैं कि मामले की गंभीरता को देखते हुए मैं भी कमेंट करने आया था, लेकिन यहाँ पहले से ही आप सभी ने मोर्चा संभाल रखा है, इसलिए मैं वापस जा रहा हूँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपनी ओर से कोई भी इन्होंने कमेंट नहीं डाला है क्योंकि इनके जो भाई बंधु है उन्होंने मोर्चा संभाल रखा है। तो इसके अंदर हम जो देख रहे हैं तो इसके अंदर गौतम गंभीर के भी फैन है और विराट कोहली के भी फैन है। दीपक तिवारी कह रहे हैं कि जिस टीम का मेंटेनर ही ऐसा है झगड़ा वाला, उसका असर बाकी खिलाड़ियों पर भी दिखेगा। भी क्या कहते हैं कि कोहली भाई ने राहुल गांधी जिंदाबाद बोल दिया होगा, गंभीर गुस्सा हो गए। क्रिकेट के मैच की बात चल रही है और ये भाई साहब इसको राजनीति के अंदर ले गए। ये हमारे देश इंडिया के अंदर ऐसा पॉसिबल है क्योंकि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बीच के अंदर थोड़ा थोड़ा मजा लेने के लिए आते हैं। तो जिस तरह से कमेंट आ रहे हैं, मुझे तो लगता है कि विराट कोहली और गौतम गंभीर अगर दोनों ही इन कमेंट को पढ़ लेंगे तो आधा झगड़ा तो शायद कमेंट से ही इंडिया वाले हल कर देंगे। सुनील जी कहते हैं कि गंभीर साहब को भारतीय को चुप नहीं कराना चाहिए और गंभीरता से मामले का समाधान करवाना चाहिए, विदेशी खिलाड़ी को हद में रहना चाहिए। अभी ये एस एस माथुर जी कह रहे हैं कि विराट कोहली की सरासर गलती यह है कि उन्होंने सड़क छाप सांसद को मुंह पर थप्पड़ क्यों नहीं जड़ा। ये कह रहे हैं कि गौतम गंभीर के मुंह पर उनको विराट कोहली को थप्पड़ जड़ देना चाहिए था। ये जनता के पैसे से नशे में डूबा रहता है, फिर इसे कुछ दिखाई नहीं देता। ये नशे में आकर धोनी, विराट और अन्य खिलाड़ी को कुछ न कुछ अनाप शनाप बोलता रहता है। राजनीति और क्रिकेट, मुद्दा शायद क्रिकेट का था और राजनीति के अंदर भी अभी चला गया है, तो राजनीति और क्रिकेट दोनों एक साथ देखने को मिल रहे हैं। ये भाई कह रहे हैं सत्या जी की कोहली घमंडी है, कुछ ज्यादा ही बोलता है। ये गौतम गंभीर के फैन है। तो व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, जहां पर भी, इंस्टाग्राम तक आप जहां पर भी जाकर ऑनलाइन देखोगे, विराट कोहली गौतम गंभीर की टीम के बीच में जो पिछले मैच के अंदर हंगामा हुआ था वो बढ़ता ही जा रहा है और रुकने का नाम नहीं ले रहा है। शुभम भाई कहते हैं कि कोहली जी को ऐसा नहीं करना चाहिए था, चौकीदार ही चोर है, इसलिए लड़ाई हुई थी। तो दोस्तों ये मुद्दा बढ़ता जा रहा है। अगर आपका भी मन कर रहा है कि कोई कमेंट डालें, अपने बारे में कोई राय दें, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट डालकर बताएं कि इस मामले को आप किस दृष्टिकोण।